नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने mobile फ़ोन में दो स्क्रीन कैसे आप चला सकते हैं। तो इसी के बारे में हम आज आपको पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। अपने mobile फ़ोन में एक से दो स्क्रीन चलाने के लिए, जैसे कि एक स्क्रीन है और इसमें जो है दो चीज़ को भी आप चला सकते हो। जैसे कि ऊपर में आप यूट्यूब चला रहे हो, नीचे में फेसबुक चला रहे हो, या फिर कोई दूसरा काम आप व्हाट्सएप वगैरह कुछ भी चला सकते हो। तो इस काम को करने के लिए आपको क्या करना है, दो तरीके से आप यूज कर सकते हो। यदि आपका mobile फ़ोन में ये फैसिलिटी अवेलेबल है spilt Screen का, तो उसको आप किस तरह से यूज कर सकते हो। साथ ही साथ यदि आपके mobile फ़ोन में ये ऑप्शन वर्क नहीं करेगा तो भी आप कैसे यूज कर सकते हैं, उसी के बारे में हम आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो सबसे पहला प्रोसेस हम यहाँ पे दिखाने वाले हैं कि यहाँ पे हम एक कोई भी यूट्यूब ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे यूट्यूब ओपन करने के बाद फिर आपको दिखाते हैं कि किस तरह से इसमें वर्क करना है। यहाँ पे जैसे कोई भी एक चीज़ हम ले लिए, अब यहाँ पे नीचे में हमको क्या करना है, नीचे में कोई दूसरा चीज़ चलाना है। तो दूसरे चीज़ कुछ भी चलाने के लिए हमको क्या करना होगा, यहाँ पे जो है ये जो मिनिमाइज बटन होता है यहाँ पे नीचे में थ्री लाइन यहाँ पे दिखाई दे रहा है बराबर वाला, इसके ऊपर मैं आपको एक टैप कर देना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करते हो उसके बाद फिर यहाँ पे आपको दिख जाएगा spilt Screen का ऑप्शन। यहाँ पे spilt Screen के ऑप्शन पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, फॉर एग्जांपल जैसे कि यूट्यूब हमको ऊपर में चाहिए तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है press and hold an app then drag it. यहाँ पे आपको क्या करना है, यूट्यूब जो भी आप ऊपर में रखना चाहते हो उसको इस तरह से सेलेक्ट करके यहाँ पे ड्रैग कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पे ड्रैग कर दोगे ये आपका जो है spilt हो चुका है आपका स्क्रीन mobile फ़ोन के। अब इसमें ऊपर में कोई भी चीज़ आप चला सकते हो। उसके बाद फिर यहाँ पे नीचे में जो है, नीचे में ये आपका पूरा स्पेस आपका खाली हो चुका है। अब इसको चेक करने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे जैसे कि जाओगे spilt ऑप्शन में, यहाँ पे जा कर के इस पर क्लिक कर देना है यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे नीचे में जाना है इस जगह पे, और यहाँ पे कोई भी दूसरा एप्लीकेशन जो है आप यूज कर सकते हो इस तरह से। यहाँ पे जैसे कि आप जाना है, अब जैसे हमको चलाना फेसबुक या फिर जीमेल वगैरह कुछ भी चलाना चाहता है तो उसको आप यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से आप चला सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि हमको व्हाट्सअप चलाना है तो आप यहाँ पे व्हाट्सअप पे क्लिक कर दोगे, ये व्हाट्सअप आपका जो है यहाँ पे नीचे में काम करेगा। दोनों चीज़ आप जो है एक साथ में यूज़ कर सकते हैं, आपका जो है व्हाट्सअप भी चलेगा और साथ ही साथ यहाँ पे जो है यूट्यूब भी चलेगा। तो दोनों चीज़ एक साथ आपका जो है काम करने वाला। यहाँ पे इस तरह से spilt ऑप्शन पे आपको जो है क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे इसको थोड़ा सा यहाँ पे होल्ड कर देना। आप यहाँ पे नीचे में आपको व्हाट्सअप दिख जाएगा, अब व्हाट्सअप को आप यूज कर सकते हो इस तरह से।
तो एक तो ये चीज़ हो गया कि यदि आपके mobile फ़ोन में ये वर्क कर रहा है तो आप इसका यूज़ कर सकते हो, जैसे आपको प्रोसेस बताए। यदि आपके mobile फ़ोन में ये spilt Screen का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा तो उसको आप किस तरह से यूज कर सकते हो, उसके लिए आपको करना क्या होगा, एक एप्लीकेशन का मदद लेना होगा। उस एप्लीकेशन को आपको जो है डाउनलोड करना होगा। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको जाना है गूगल के प्ले स्टोर में। गूगल के प्ले स्टोर में जैसे आप जाओगे फिर यहाँ पे आपको टैप कर देना है spilt Screen. जैसे आप यहाँ पे टैप करोगे फिर यहाँ पे जो ढेर सारा आपको दिख जाएगा एप्लीकेशन, जिसमें कि ये एप्लीकेशन जो है कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस दिखाई देगा। जिस एप्लीकेशन का लिंक हम आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे, आप वहाँ से डायरेक्टली आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन install हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे जो आपको कुछ सेटिंग अप्लाई करना पड़ेगा, तब जा कर के ये जो है आपके mobile फ़ोन में वर्क करेगा। यदि आपके mobile फ़ोन में डायरेक्ट spilt Screen ऑप्शन काम नहीं करेगा तो आप, आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप अपने mobile फ़ोन में स्क्रीन को डबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी जो है कंप्लीट होने वाला है डाउनलोडिंग। डाउनलोडिंग कंप्लीट होने के बाद फिर आपको अगला प्रोसेस दिखाते हैं कि किस तरह से ये एप्लीकेशन वर्क करता है। यहाँ पे अब जो है आपको क्या करना है, ओपन कर लेना है। जैसे आप पहली बार install करोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का सिस्टम स्कैनिंग वगैरह चलेगा आपका। अब यहाँ पे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फिर अगला जो इंटरफेस दिखाई देगा जो कि इस तरह से होगा। अब यहाँ पे आपको क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक कर देना है। क्रिएट शॉर्टकट पे आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे प्लस का चिन्ह दिखाई देगा। यहाँ पे जाकर के आपको जो है अपना जो भी एप्लीकेशन आप इसमें ऐड करना चाहते हो वो आप यहाँ पे जोड़ देना है। तो यहाँ पे हम पहले इससे बाहर निकल जाते हैं और यहाँ पे हम एक्सिट कर दिए तो अब जो है नॉर्मल हो गया मेरा एप्लीकेशन। अब जो भी mobile में spilt वाला लगाए थे यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना, दो ऑप्शन दिख रहा है, टॉप। तो टॉप ऐप में जो भी आप यहाँ पे एप्लीकेशन सेलेक्ट करना चाहते हो उस एप्लीकेशन को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि यूट्यूब है या फिर जो भी एप्लीकेशन, मतलब एक साथ कोई भी चीज़ आप यहाँ पे चला सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके हम जो है यूट्यूब को ही सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके नीचे में कोई दूसरा चीज़ जो है हम यहाँ पे सेलेक्ट करने वाले हैं। तो इस तरह से आप थोड़ा सा यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना। अब यहाँ पे बॉटम ऐप में जो है नीचे वाला में आप कोई भी दूसरा एप्लीकेशन अब जो है इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे गूगल क्रोम हो गया। दोनों को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है या फिर जो भी आप यूज करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव बटन पे क्लिक कर देना है। सेव बटन पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ से इस ऐड को कट कर देना है।
तो यहाँ पे ऐड कर, ऐड को कट कर देना। यहाँ पे जैसे आप से बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पे अलाउ ऑप्शन आएगा, इसको यहाँ पे अलाउ कर देना है। जैसे आप यहाँ पे अलाउ करोगे फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, इस यहाँ पे आपके mobile फ़ोन के स्क्रीन पे एक शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा। उस शॉर्टकट को आपको ओपन करना है। यहाँ पे देखिए दो चीज़ का हम यहाँ पे बनाया है, एक यूट्यूब का और यहाँ पे एक गूगल क्रोम का, दोनों का आइकॉन एक में ही दिख रहा है। यहाँ पे आपको इस एप्लीकेशन को इस तरह से ओपन करने कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ पे यदि इनेबल का ऑप्शन पूछेगा तो यहाँ पे इनेबल कर देना है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से आपको देखना है, जो कि जिसको यदि आप यस करोगे फिर उसके बाद ही आपके mobile फ़ोन में ये काम करेगा। तो यहाँ पे मोर डाउनलोड सर्विस ये ऑप्शन लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे spilt Screen ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जा कर के आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे यहाँ पे अलाउ बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप जैसे अलाउ बटन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद ये एप्लीकेशन जो है वर्क करेगा। अभी ये इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे अभी रिकॉर्डिंग चल रहा है, तो इस वजह से ये काम नहीं कर रहा है। तो जैसे आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग बंद करेंगे और येलो बटन पे क्लिक करेंगे, ये हंड्रेड परसेंट चेक करा हुआ, तो आप जैसे आप येलो बटन पे क्लिक करोगे ये आपका जो है एप्लीकेशन हंड्रेड पूरी तरीके से वर्क हो जाएगा। हम यहाँ पे एक बार स्क्रीन रोक करके स्क्रीन रिकॉर्डर को उसके बाद फिर दोबारा आपको दिखाते हैं।
इस ऑप्शन को जैसे आप ऑन कर दोगे यहाँ पे spilt Screen का, जैसे आपको बताया है, तो स्क्रीन जैसे कि यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो रहा था इसलिए वहाँ पे काम नहीं कर रहा था। अब स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद करके हम इसको एप्लीकेशन को ऑन कर दिए, वहाँ पे परमिशन दे दिए। अब आप जैसे यहाँ पे ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे जैसे कि दो एप्लीकेशन हम यहाँ पे ओपन किए हुए, एक पहला तो ये हो गया, दूसरा जो है यहाँ पे आप कोई भी चीज़ यहाँ पे ओपन कर सकते हो, open app from the home screen. तो यहाँ पे जैसे आप इस ऑप्शन पे जैसे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपको जो है दोनों चीज़ दिखाई दे देगा। इस तरह से आप जो है अपने mobile फ़ोन में इसका यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर चल रहा है इसलिए यहाँ पे जो प्रॉपर तरीके से ये वर्क नहीं कर रहा है, अदरवाइज ये सही तरीके से काम करेगा। यदि आपको किसी तरह से एप्लीकेशन को यूज़ करने में आपको कुछ दिक्कत हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये अपडेट आप सभी दोस्तों को पसंद आया होगा। मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।